MS Public School को अब शक्ता है योग ये कुशल, महिला और पुरुष सिक्षकों की आकरशक बेतनमान टीचरों के लिए सेलरी का जो सकेल है वो 7000 से लेके 15000 तक और प्रिंसिपल के लिए 25000 रुपे से लेकर 35000 रुपे तक का आकरशक बेतनमान जी हाँ भेनों भाईयो चल रहा है आपके आजमगड़ शहर में इंटर्व्यू तो आज ही इंटर्व्यू के लिए अपनी जगा को पक्की करें और संपर करें इन नमबरों पर 7310-200-300 एक और नमबर याद रखिएगा 7310-300-400 इंटर्व्यू का अस्थान है होटल दीप कॉंटिनेंटल रोड़ वेज सिविल लाइन आजमगड पेट्रोल पंप के सामने दीप कॉंटिनेंटल होटल में चार तारीक और ग्यारा तारीक यानि इसी महीने की चार फरवरी और ग्यारा फरवरी को समय है 10 बजे से 3 बजे तक चल रहा है इंटर्व्यू MS पब्लिक स्कूल के लिए अब शक्ता है योग्य और कुशल टीचरों की महिला पुरुस्ट दोनों ही अपलाई कर सकते हैं तो आज ही अपने भविश को उजवल में बनाईए और सिख्षा जगत में अपना एक मुकाम बनाईए और बच्चों को देश के प्रती सुख्षित करके बहतर बिकल्ब तयार करिए आज ही संपर करिए MS Public School जिहां आपके शहर आजमगड में चल रहा है इंटरव्यू MS Public School के लिए मेल फीमेल टीचर्स की अवशक्ता है वेतन योगता नुसार पता याद रखिएगा देप कॉंटिनेंटल होटल रोडवेज सिविल लाइन आजमगड सडक बनी मौत का कुँआ पिछली घटना से सबक नहीं लिया प्रशासन ने जिला अलिगड के तहसील अतरवली के अंतरकत पिती दिनों एक पुलिस की कार सडक के किनारे बने तालाब में जागिरी थी जिसमें दो पुलिस कर्मियों सहित पांच लोगों की मौत हो गई थी जिससे प्रशासन सहित आसपास के छेत्रों में दहशत का माहौल पैदा हो गया था लेकिन इस बड़ी घटना के बाद भी प्रशासन ने कोई सबक नहीं लिया और उस मौत के कुएं का कोई हल नहीं निकाला गया आखिर क्यों प्रशासन जानगोच कर ऐसी बड़ी लापरवाहियों की और ध्यान नहीं देता यही कारण है कि इसका प्रभाव आम जनता पर पड़ता है पिशली बार की तरह आज फिर उसी जगह पर सुबह तीन बजे एक घटना फिर घटी है गुरे गाउन निवासी प्रीती पुत्री राजियन सिंगी सगाई दिल्ली से करके परिवार वाले वापस लौट रहे थे जब बस अत्रवली के समी पहुँची तो सगाई समारों से लट रही मीनिबस रास्ते में उसी जगह जहां पहले पुलिस की कारगिरी थी ये बस भी उसी मौद के कुए में जागिरी इस घटना में 12 से 14 लोग गंभीर अवस्था में घायल हैं और जिंदगी और मौत से जूज रहे हैं फिलहाल इनका इलाज बेडिकल कॉलेज में चल रहा है देखना होगा कि क्या प्रशासन इस तरह की घटनाओं को नजर अंदाज ही करता रहेगा या इस तरह की घटनाओं सब्सक्राइब करें लोग काहल भी है चोट आप किन-किन के है अगरे चोट और भी लोगा पर महिरवोई यह नहीं पता किन-किन के है बस कहां पर पलटी थी यह अध्रॉली में बस पलट गई थी और उसमें बहुत जखमी हुए हमारे हॉस्पिटल में सिफ छह लोग भरती है उसमें से बागी और दूसरे हॉस्पिटल में हैं कुछ के हैड इंजर है और फ्रेक्शर्स भी है लेकिन सब इस्टेबिल हैं कोई ज्यादा सीरेस है नहीं तेंक भी